हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज ही के दिन इस चैनल के ऊपर एक कमाल का वीडियो अपलोड हुआ है। इस एक गलती को अगर आप रेक्टिफाई कर लोगे, सुधार लोगे, तो आपका पैसा Stock Market में डबल भी हो सकता है। सो ज़रूर वो गलती क्या है, इस चीज़ों को डिटेल में मैंने बताया है, तो लिंक इस वीडियो का भी ऊपर आई बटन पे दे दिया है। तो चलिए फिलहाल तो अभी हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले एक ऐसे कंपनी के बारे में जिसने ऑलरेडी हम लोग को कमाल के रिटर्न्स देके रखे हुए हैं। नो डाउट, जैसे कि मैं हमेशा आप लोगों को कहता हूँ कि जब ये गाड़ी प्लेटफॉर्म के ऊपर खड़ी थी किसी को ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था। जब ये बहुत ही तेज़ी से भागना स्टार्ट हुआ तो बहुत सारे लोगों ने इसको क्या किया है, फिर खरीदने की कोशिश की एंड टॉप लेवल पे उनमें वो बाइंग करके यहाँ पे बैठे हैं। एंड अभी फिलहाल कंपनी टॉप लेवल से 40-50% डाउन देखने को यहाँ पे मिला है। सो, यहाँ पे हम लोग कौन सी कंपनी की बात करने वाले, हम लोग बात करने वाले ट्राइडेंट लिमिटेड की। सो, एक बहुत ही कमाल की न्यूज़ भी सामने आई है, वो हम लोग सबसे पहले कवर करेंगे, पॉइंट नंबर वन। देन उसके बाद कंपनी का जो पीएनएल बैलेंस शीट जो रहता है, एक अच्छा पॉइंट कौन सा है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा पॉइंट नंबर टू में। एंड थर्ड, आगे आपने क्या करना चाहिए, बाय करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए, एग्जिट ले लेना चाहिए लॉजिक के साथ, ये सारी बातें इस ही एक वीडियो में ये तीनों पॉइंट कवर होने वाले हैं। सो चलिए पॉइंट नंबर वन के साथ शुरुआत करेंगे, जहाँ पे हम लोग को ज़बरदस्त यहाँ पे एक खबर देखने को यहाँ पे मिली है। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोगों ने यहाँ पे ट्राइडेंट ग्रुप का जो पीडीएफ है अपलोड हुआ है उसको मैंने ओपन किया है एंड दो डेटा मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे ओपन किए हैं जिसका हम लोग कंपैरिजन करेंगे। सबसे पहले ये डेटा किससे रिलेटेड है तो आप देख सक-, सकते हो, information related to the production details of the company for the month of October. ये अक्टूबर का डेटा देखने को मिल रहा है, पॉइंट नंबर वन। एंड उसी के साथ साथ मैंने साइमल्टेनियसली एक और डेटा ओपन किया है नवंबर का भी, राइट। सो यहाँ पे देखा गया तो जो मंथ खत्म हो जाता है उसका डेटा देखने को मिल जाता है। अभी दिसंबर चल रहा है तो ऑब्वियसली दिसंबर जब खत्म होगा तो उसका डेटा जनवरी में रिलीज यहाँ पे हो जाएगा। सो अगर देखा गया तो अक्टूबर नवंबर, ये देखिए साइड, साइड बाय साइड यहाँ पे मैंने डेटा ओपन करके रखा हुआ है कि कितना प्रोडक्शन इन कंपनीज के बिजनेसेस में मंथली वाइज हम लोग को इंक्रीज होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है एंड कहाँ पे हम लोग को प्रेशर देखने को मिल रहा है ये भी देखना है। सो ट्राइडेंट कंपनी की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो ट्राइडेंट कंपनी की अगर आप बिजनेस को अच्छी तरीके से जानते हो तो यहाँ पे दो बड़े पिलर्स है जिसके ऊपर ट्राइडेंट कंपनी का बिजनेस यहाँ पे खड़ा है। एक पिलर है टेक्सटाइल बिजनेस से रिलेटेड एंड दूसरा है अगर हम लोग बात करें पेपर्स एंड केमिकल। अगर आप ट्राइडेंट में निवेश करते हो एक अच्छे, अ, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के हिसाब से अगर आप इसको कंसिडर करते हो तो ये तो एक बेसिक सी इन्फॉर्मेशन है, एटलीस्ट इतना तो आपको पता है यहाँ पे होना चाहिए। सो टेक्सटाइल की बात करें एंड पेपर्स एंड केमिकल्स की बात करें, इससे रिलेटेड डेटा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला है। आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले टेक्सटाइल डिवीजन यहाँ पे बताया है एंड नीचे देख सकते हैं पेपर एंड केमिकल डिवीजन।
साइड में भी हम लोग को वही डेटा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अभी बात करेंगे दोस्तों इसमें से इंपॉर्टेंट डेटा कौन सा है। दो डिवीजन्स देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, आप चाहो तो इनको सेगमेंट भी बोल सकते हो। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट सेगमेंट है इनका टेक्सटाइल का। यस, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ट्राइडेंट अगर तेरह रुपये का बिजनेस करता है, कितना, तेरह रुपये का बिजनेस, तो उसमें से टेक्सटाइल दस रुपये का कमा मतलब बिजनेस यहाँ पे करता है। एंड पेपर एंड केमिकल की बात करें तो तीन रुपये का बिजनेस। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि रेशो कहाँ पे बड़ा है। तो हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट डेटा कौन सा है, दोनों इंपॉर्टेंट है, बट टेक्सटाइल को हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे वेटेज देंगे क्योंकि वही उनका मेन बिजनेस है। सो दोस्तों ठीक है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो अक्टूबर में ट्राइडेंट ने कितना प्रोडक्शन किया था उसका डेटा है, एंड साइमल्टेनियसली नवंबर में क्या इनका बिजनेस चल रहा है वो भी हम लोग को देखना है। नो डाउट आपको पता होगा रॉ मटेरियल से रिलेटेड बहुत ज़्यादा दिक्कतें हम लोग को देखने को मिली थी। एनीवेज, सबसे पहले हम लोग देखेंगे टेक्सटाइल डिवीजन में यहाँ पे कितनी क्वांटिटी से रिलेटेड प्रोडक्शन हुआ है एंड मेजरमेंट भी यहाँ पे दिया है कितने यूनिट्स के हिसाब से। मतलब चलिए पॉइंट नंबर वन अगर आप लोग देखोगे तो बाथ लीन से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो four thousand one hundred and eleven metric ton का प्रोडक्शन हम लोग को यहाँ पे अक्टूबर मंथ में देखने को मिला था। कितना, 4111। एंड इस वक्त नवंबर का डेटा जो रिलीज हुआ है उसमें आप देख सकते हो सेम उसमें साढ़े चार हज़ार से भी ज़्यादा बाथ लीन का मैट्रिक टन के हिसाब से हम लोग को क्वांटिटी का प्रोडक्शन होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो एक बहुत ही अच्छा खासा डेटा फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सेम अगर हम लोग पिछले मंथ की बात करें तो वहाँ पे अगर हम लोग चेक करें तो किससे रिलेटेड है ये, बेड लाइन से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे कितना है 1.92 से रिलेटेड डेटा हम लोग को देखने को मिल रहा है, मीटर्स में है, मिलियंस मीटर्स में है। सो इस वक्त की अगर हम लोग बात करें तो 1.92 लास्ट टाइम था, इस वक्त कितना है 2.21 का हम लोग को यहाँ पे डेटा देखने को मिल रहा है। तो चलिए यहाँ पे भी हम लोग को प्रोडक्शन से रिलेटेड जो डेटा है उनमें इंक्रीमेंट यहाँ पे साफ-साफ होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन थर्ड डेटा की ओर आ जाते हैं जो कि लास्ट मंथ में यार्न की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे नियर बाय सात हज़ार से भी ज़्यादा मैट्रिक टन का डेटा हम लोग को क्वांटिटी के हिसाब से देखने को मिला था, जो कि इस क्वार्टर की बात करें तो 8200 से भी ज़्यादा यार्न का मैट्रिक टन का प्रोडक्शन हम लोग को इस मंथ में, इस मंथ में मतलब जो नवंबर मंथ खत्म हुआ है उसमें हम लोग को ये डेटा देखने को मिला है। सो क्या समझ में आ गया, अगर आप तीनों चीज़ों को कंपेयर कर ले, बाथ लाइन की बात करें, बेड लाइन की बात करें, यार्न की बात करें, तो यहाँ पे जो पिछला मंथली डेटा था उसके हिसाब से अगर हम लोग कंपेयर करें इस मंथ के डेटा के हिसाब से तो अच्छा खासा प्रोडक्शन में हम लोग को इंक्रीमेंट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ये एक बहुत ही अच्छा डेटा फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड जैसे मैंने आप लोगों को शुरुआत में ही बताया कि तेरह में से दस कॉन्ट्रीब्यूट करता है टेक्सटाइल एंड उसी का ही डेटा में हम लोग को इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। ये एक बहुत ही शानदार हम लोगों को यहाँ पे इंडिकेशन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अभी आ जाते सेकेंड पार्ट के ऊपर। सेकंड पार्ट मतलब जो तीन कंट्रीब्यूट करता है, मतलब पेपर एंड केमिकल डिवीजन से रिलेटेड। तो चलिए पिछला वाला मंथ देख लेते हैं। पिछला वाला मतलब आप चेक कर सकते हैं नवंबर मंथ, वहाँ पे कितना था पेपर एंड केमिकल्स की बात करें तो लगभग था यहाँ पे बारह हज़ार।
Twelve thousand one hundred and thirty six metric ton paper से रिलेटेड हम लोग को प्रोडक्शन देखने को यहाँ पे मिला था। इस वक्त कितना हुआ है? सो पेपर से रिलेटेड प्रोडक्शन बारह हज़ार, मतलब नियर बाय सेम ही देखने को मिल रहा है। लास्ट टाइम कितना था? Twelve thousand one thirty six, इस वक्त कितना है? Twelve thousand zero six one, little bit थोड़ा सा डाउन, या फिर आप चाहो तो इसको फ्लैट भी कंसिडर यहाँ पे कर सकते हो। एंड सिमिलर वे केमिकल की अगर हम लोग बात करें, लास्ट टाइम केमिकल कितना था? Three one seven three, okay, इस वक्त कितना है? नाइन वन सिक्स फोर। बाप रे बाप, तीन गुना हम लोग को ज़बरदस्त यहाँ पे प्रोडक्शन होते हुए देखने को मिल रहा है केमिकल के हिसाब से बात करें तो। सो कुल मिला के अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो सभी इसमें अगर देखा गया तो सभी ने अच्छा ही परफॉर्मेंस दिखा है। सिर्फ पेपर की बात करें तो वहाँ पे हम लोग को फ्लैट परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिला है। So overall as a Trident share holder आपको ये सारा डेटा अच्छी तरीके से यहाँ पे पता होना चाहिए। एंड प्रोडक्शन की अगर हम लोग बात करें तो कंपनी के इसमें बहुत ही अच्छा खासा इंक्रीमेंट भी हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो नो डाउट दोस्तों, जो मेन डेटा था वो मैंने आप लोगों के सामने रख दिया है। तो अक्टूबर मंथ में हम लोगों को जो पुअर परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा था वो नवंबर मंथ में हम लोगों को अभी बेटर परफॉर्मेंस होते हुए देखने को मिल रहा है। एंड आने वाले जो कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर्स रहेंगे उनमें हम लोग को वही सुधार होते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकता है। नो डाउट इसके लिए दिसंबर का भी डेटा उतना ही पॉजिटिव वे में आना यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगा एंड वो ज़रूर आ सकता है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया था रॉ मटेरियल जो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है वो ज़बरदस्त तरीके से हम लोग को नीचे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। एंड इसीलिए टेक्सटाइल इंडस्ट्री की जितने भी कंपनीज के मैनेजमेंट की कमेंट्री अगर आप सुनोगे तो उन्होंने यही बताया कि उनके ऊपर जो आने वाले नंबर्स रहेंगे, मार्जिन के ऊपर का जो प्रेशर है वो रिलीज होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। एंड इसके चलते ट्राइडेंट के भी नंबर अच्छे देखने को मिल सकते हैं, ये एक उम्मीद की किरण देखने को यहाँ पे मिल रही है। बाकी चीज़ों की अगर हम लोग बात करें, देखिए जो भी चीज़ें अभी मैंने आप लोगों को बताया कि ये लीडिंग मैन्युफैक्चरर है ऑफ यान, बाथ लिन की बात करें, बेड लिन की यहाँ पे बात करें, तो इसी से रिलेटेड हम लोगों ने डेटा यहाँ पे देखा था। मार्केट कैप की बात करें तो नो डाउट एक मिड कैप क्वालिटी की कंपनी है, अठारह हज़ार चार सौ करोड़ का मार्केट कैप है। एंड अगर देखा गया जिस सेगमेंट में ये काम करता है टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स की, तो उसमें ये हम लोग को नंबर वन फिलहाल तो चलते हुए देखने को मिल रहा है। प्राइसिंग के ऊपर नहीं जाना है यहाँ पे कि थर्टी सिक्स का इसीलिए ये नंबर वन कैसे हुआ, मार्केट कैप के हिसाब से नंबरिंग दी जाती है। सेकंड नंबर पे रेमंड है जो कि चार सौ का है, बट स्टिल वो सेकंड पे है। क्यों? क्योंकि इसका मार्केट कैप ट्राइडेंट से फिफ्टी परसेंट नीचे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड रेमंड की भी अगर हम लोग बात करें तो हाल ही में ही मैंने आप लोगों को रेमंड का भी डेटा पढ़कर बताया था, उनके मैनेजमेंट ने कॉमेंट्री दी थी कि उनका टेक्सटाइल का बिजनेस कितना अच्छी तरीके से ग्रो करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। शादी का रिकॉर्ड आपको याद आया होगा, प्लस जो रॉ मटेरियल है उसमें कैसे गिरावट देखने को मिले, इसके चलते कैसे उनको फायदा मिल रहा है, तो ये सारी चीज़ें मैंने इसके पहले भी यहाँ पे कवर करके रखी थी। एंड ट्राइडेंट की अगर हम लोग बात करें तो सबसे अच्छी बात ये देखने को मिल रही है कि शेयर होल्डिंग पैटर्न जहाँ पे भी रिस्क ज़्यादा होती है, प्रमोटर की होल्डिंग देख सकते हैं सेवेंटी थ्री परसेंट के करीब है। Then F I S की बात करें ज़्यादा नहीं है, ढाई परसेंट, एंड डी I S की बात करें तो वो भी ज़्यादा नहीं क्योंकि रिस्की कंपनी है ना, गवर्नमेंट भी कुछ नहीं है। एंड पब्लिक की बात करें तो बीस बाईस परसेंट की होल्डिंग देखने को मिल रही है, मतलब पब्लिक की हिस्सेदारी की अगर हम लोग बात करें तो रिटेल इन्वेस्टर के पोर्टफोलियो में ये स्टॉक हम लोग को ज़्यादा फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो देखा गया तो ट्राइडेंट लिमिटेड ये कोई ख़राब कंपनी नहीं, बट जैसे कि आपको पता ही है एक साल के भीतर भीतर जिसने निवेश किया होगा वो परेशान हो चुका होगा। 33% की गिरावट क्यों? क्योंकि वो लगातार ट्रेन भागती जा रही थी, बस रैंडमली जाके खरीद लिया एंड उसके बाद जब गिरावट आ जाती है तो परेशान हो जाते हैं। जिन्होंने पुराने टाइप से होल्ड करके रखा है उनके रिटर्न्स 318% के देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। हमारे रिटर्न्स तो उससे भी ज़्यादा रहेंगे क्योंकि ये आठ रुपये के हिसाब से कैलकुलेशन यहाँ पे बता रहा है। हम लोगों ने तो इसको तीन रुपये छः रुपये से भी नीचे यहाँ पे देखा था, नो डाउट छः रुपये पे देखा था, उसके बाद कोविड ने एंट्री ली तो ये तीन रुपये तक चला गया था। एंड वहाँ से अगर हम लोग कैलकुलेट करके देखेंगे तो रिटर्न्स तो पाँच सौ, छः सौ, सात सौ परसेंट तक जाते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड डोंट फॉरगेट कि कंपनी ऊपरी स्तर से चालीस पचास परसेंट डाउन देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ये एडवांटेज होता है जब गाड़ी प्लेटफॉर्म के ऊपर यहाँ पे खड़ी रहती है, तब अगर आप इसमें निवेश करते हो तो जब वो तेज़ी दिखाती है तो आज भी आपके पास चॉइस है कि आपको कंटिन्यू करना है या नहीं करना है। बट जिन्होंने बिल्कुल भागते हुए ट्रेन को खरीदने की कोशिश की है उनको तो अभी कोई चॉइस नहीं है, उनको तो होल्ड ही करना पड़ेगा। सो देखा गया तो ट्राइडेंट कोई ख़राब कंपनी नहीं, बट इसका अर्थ ये नहीं कि अच्छी कंपनी मतलब रोज़ का रोज़ ये पैसा बना के देगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। मार्केट है, मार्केट में जैसे मैंने आपको बताया था ढाई सौ दिन में से 230 दिन आपको टॉर्चर झेलना पड़ेगा, बट वो 20 दिन ऐसे होते हैं जहाँ पे आपको ज़बरदस्त रिटर्न देके चले जाते हैं। सो बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि ट्राइडेंट अगर आपके पास है तो होल्ड करने में कोई दिक्कत तो है नहीं, कंपनी सॉलिड है, प्रमोटर होल्डिंग भी सॉलिड है, बिजनेस भी अच्छा देखने को मिल रहा है। नो डाउट लास्ट टाइम के नंबर्स इतने कुछ खास नहीं थे बिकॉज रॉ मटेरियल ने लिटरली सभी टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बैंड यहाँ पे बजाई थी। तो इस वक्त के क्वार्टर थ्री क्वार्टर फोर की बात करें तो वहाँ पे रॉ मटेरियल के दाम नीचे आने के चलते ट्राइडेंट अच्छा कर सकता है, तो एक संकेत हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो अगर आपके पास है तो ज़रूर आपने कंपनीज की क्वार्टर थ्री क्वार्टर फोर के नंबर्स को देखना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे अच्छे नंबर के चलते ट्राइडेंट में सुधार होने की शब मतलब जो पॉसिबिलिटी है वो ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो आशा करता हूँ ट्राइडेंट से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट बातें थी सारे मैंने आप लोगों के सामने रख दी। तो वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट बिल्कुल आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी, जिसके कारण आप Stock Market को फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे सीख सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।